हेलो दोस्तो मैं हूँ रिशी केश और आप वेख रहे हैं स्पोर्ट्स कॉप और आज इस फुडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ मसांजी सूपर लीग के मुकाबले की जो ये खेला जाएगा पाल रॉक्स वर्सिस डर्बन हीट के बीच में पाल रॉक्स के बॉल एंट पार्क स्टेडियम के अंदर चार दिसंबर को रात के नौ बजे से और इस मैच का लाइब टेलेकास होने वाला है सोनी 6 और सोनी ESPN के उपर अगर मैं बॉल एंट पार्क के पिछ रिपोर्ट के बारे में बात कर तो यह एक और बहुत जबर्दस बैटिंग ट्रैक है MSL के अंदर बैटिंग ट्रैक समको देखने को मिल रहे है और बॉल एंट पार्क भी बैटिंग ट्रैक होने वाला है बॉल का फेचर से बैट की उपर आएगा और बाउंडरीस पे कब भी छोटी इस ग्राउंड की तो अब टॉल जीते पहले बॉल निंग करोगे अब T20 के अंदर चेस करना ही प्रिफोर करते हो सबसे पहले बात करता हो होम टीम पाल रॉक्स के बारे में तो पाल रॉक्सी टीम फिला टॉप अफ़ टेबल चल रही है और उनका प्लेयोफ से बहुत अग्दम पका हो चुका है ये टीम प्लेयोफ से पहुंच चुकी है पाल रॉक्सी टीम ने बहुत जबर्दस खेला है पर टूर्णमेंट के अंदर और वो आगे भी इसी को continue करने की कोशना चाहेंगे इनको हर मैच पे एक नया स्टार प्लेयर मिलता है पिछले मैच में दर सीबो ने लों मखानिया ने बहुत जबर्दस पारी खेली थी सीबो ने लों मखानिया से कोई तुमीद करता नहीं पर फिर भी सीबो ने लों मखानिया ने बहुत जबर्दस पारी खेली तुम को जीत दे लों जबर्दस बात है उनने काफी अची बैटिंग करी पिछले मैच के अंदर कैमरून डैलपॉर्ट भी दीर दीर फॉर्म में आ रहे हैं वो काफी तेज शुरुआ दे रहे हैं टीम को कैमरून डैलपॉर्ट एक बहुत जबर्दस प्लेयर और वो प्लेओफ से पहले अगर फॉर्म में आ जाएंगे तो टीम में बहुत बढ़ी अबात होने वाले तो वापस उमीद होगी कि 5-2 प्ली अच्छी बेटिंग करकर देंगे इस टीम के लिए उसके लावा जेम स्विंस का फॉर्म भी काफी दार जबर्दस तरह है जेम स्विंस से काफी बड़ी अप लेकर वो इस तरह से फॉर्म में रहते हैं तबरेश शामजी बहुत उमीदे होने वाली हो, साथ दिरोंगा बीजॉन फॉर्चून, बीजॉन फॉर्चून की बॉलिंग बहुत जबर्दस विकिट टेकर है वो टूनामेंट के, और तबरेश शामजी बॉलिंग बहुत जबर्दस बॉलिंग करी है टीम ते लिए, तो इ तो यह टीम होने वाली है पाल रॉक्स की और पाल रॉक्स की टीम यह मैं जीतने की पूरी-पूरी कोशना चाहेगा अब मैं बात करता हूँ डर्बन हीट की टीम के अबार रॉक्स की टीम गारा सकता है और वो भी प्लेवाप्स में अची से पहुंसे को वापस है एक और काफी इंपोर्टन मैश डर्बन हीट के लिए वो करिये मैं जीतेंगे तो उनके लिए बहुत जादा जबरदस बात होनी वाली है इस टिंग में बैटिंग लग रहा है फाइनली फॉर्म में आ चुकी है एलेक से पिछले मैंज में काफी बढ़िया पारी खेली अगर वो धीरे धीरे पारी को इसरा से बढ़ाते जाएंगे तो एलेक सेल्स के लिए बहुत जबरदस बात होने वाली है एलेक सेल्स काफी बढ़िया पारी उसरा से वो कंटिन्यू करेंगे तो टिंगो बहुत फायदा होगा डेविड मिलर ने भी कमाल की बैटिंग करी इस टूनमेंट के अंदर काफी अचे कैमियो खेल रहे हैं वो भी आते हैं काफी बड़ी बड़ी हिटे मारते हैं और नमबर चार-पांच के उपर आके बहुत जबरदस पारी के लिए डेविड मिलर भी तो वापस उनसे बहुत उमीद होने वाली है कप्तान डेन विलास ने भी काफी बड़ी है बैटिंग करी प्रूनमेंट के अंदर उनी कप्तानी भी काफी अच्छी है वो विकिटी भी काफी अच्छी कर रहे है और उसके लाव बैटिंग भी बहुत जबरदस है ये डेन विलास की तो वो भी जबरदस प्ले होने वाले उसी के साथ-साथ विहान लूबे ने भी काफी बड़िया बैटिंग करके दी है एक काफी strong bets में विहान लूबे जिस तरह से खेल रहे हैं वो टीम के लिए बहुत बड़िया बात है तो इस तीम में बैटिंग को बहुत जबरदस खेल रहा है और अगर वो इसी फॉर्म में रहता है तो किसी भी टीम को दिक्कत दे सकता है बॉलिंग के अंदर काई लेवर्ट लग रहा है फ़ानली फॉर्म में आ गहाए है काई लेबट लेटि लाइफ थाफ भी स्टॉंग होगी है और उनको विकेट्स पर अच्छे काहती हैम बिल जाते हैं तो जबरदस बॉलने काई लेबट और उनका साथ यह है केशब महराज केशब महराज भी लगदा धिर धिरे-फॉर्म में आरे एकनोमिकल रहरों को विकेट नहीं मिल रहा पर भी केशब महराज भी काफी जबर्दस पर तो यह मैं डर्बन हीट के लिए पॉस इंपॉर्टन होने वाला है अगर वो यह मैं जीते की तो जरूर से टूनमेंट में आगे बढ़ सकते हैं तो अगोने लाइनप के बारें बाग करतो ओपनिंग करेंगे वैसले मार्शो एलेक्स हेल्स नमबर तीमे विहान लूबे फिर डेविड मिलर डेन विलास रविवपारा एंडाइल फिलिकवायो केशब महराज मारको जांसन मलूसी सीबोतो और काई लेबर्ट तो यह टीम होन उन्हें वाली है कि शिंगे उपर तो यह एक बहुत जबर्दस मुकावला होने वाला दोनोई टीमों के बीच में पाल लॉक्स के लिए टाप रहे होई डर्बन हीट के लिए यह एक और डूर डाए मैस हो कर और वो यह मैच जीज जाएंगे तो उनके बहुत फायदा होका तो यह बहुत important match होने वाले दोनोंगी टीमों के लिए और दोनोंगी टीमों को जान लगा देगी है मैं जीदने का तो मुझे उमीद है यह छोटी सी वीडियो का पसंद रूसा आई होगी अगर आपको यह वीडियो चीने तो लाइक जूर से करना सब्सक्राइब बनाचे लोगों को इस तरह वीडियो देखने के लिए हमारी वीडियों का बहुत बहुत थैंक्यू मुलागातों के अपने शूरे के अंदर और याद रखिएगा स्पोर्ट नहीं तो कुछ नहीं